आइए अब हम जो है फंक्शंस ऑफ स्टॉक एक्सचेंज यानी शेयर बाजार के कार्यों को देखते हैं। अब हम इनके कार्य को एक एक करके one by one step by step समझेंगे। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसका पहला कार्य ये कहता है कि वर्तमान प्रतिभूतियों में तरलता व विपणनता पैदा करना, providing liquidity and marketability to existing securities. जैसे कि आप जानते हैं कि इस मार्केट में उन्हीं सिक्योरिटीज़ पर कहना चाहिए, उन्हीं सिक्योरिटीज़ का क्रय विक्रय होता है या ट्रेडिंग होती है जो कि पहले से ही जिन पर ट्रेडिंग हो चुकी है, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या होता है, जब सिक्योरिटीज़ का क्रय और विक्रय होता है तो वहाँ पे मार्केट में तरलता बनी रहती है, जिससे कि क्या होता है, वहाँ पे एक मार्केट बना होता है जिससे कि जो निवेशक हैं वो सिक्योरिटीज़ में निवेश कर सकें और जिन व्यक्तियों को धन की आवश्यकता है वो अपनी सिक्योरिटीज़ को विक्रय करके या सेल करके वापस उसी मूल्य पर जो कि बाज़ार मूल्य है उस पर उस धन को अर्जित कर सकें। तो इस तरीके से हम इसके पहले कार्य को समझते हैं। दूसरा कार्य कहता है कि प्रतिभूतियों का मूल्य निर्धारण यानी प्राइसिंग ऑफ सिक्योरिटीज़। देखिए बच्चों, जो शेयर बाज़ार होता है वहाँ पे प्रतिभूतियों का निर्धारण किया जाता है, उनके मूल्य का निर्धारण किया जाता है और उसी निर्धारित मूल्य के अनुसार ही उस पर ट्रेडिंग की जाती है या उनका क्रय या विक्रय किया जाता है। तीसरा फंक्शन उसका या तीसरा कार्य होता है लेन देन की सुरक्षा, सेफ्टी ऑफ ट्रांजैक्शंस। इनमें जो ट्रांजैक्शंस होते हैं, चाहे क्रय करना हो चाहे विक्रय करना हो, अर्थात प्रतिभूतियों को हम या सिक्योरिटीज़ को खरीद रहे हैं या बेच रहे हैं, ये पूरी सेफ्टी के साथ किया जाता है, जिससे कि जो निवेशक होते हैं वो अगेन एंड अगेन या बार बार निवेश करें और मार्केट में तरलता बनी रहे। निवेशक क्या करे, प्रतिभूतियों को खरीदे और अपना धन लगाएँ, और जिससे कि नए नए निवेशक भी आए, आकर्षित हो इसकी ओर, और जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग निवेशक हैं वो स्टॉक एक्सचेंज से सेटिस्फाइड होकर के उसमें अपने काम को निरंतर या अपनी ट्रेडिंग को निरंतर बनाए रखे। क्योंकि जब मार्केट में पैसा होगा तभी क्या होगा, जो अपनी इकोनॉमी होगी वो स्ट्रांग होगी। अब हम चौथे कार्य की ओर आगे बढ़ते हैं। चौथा कार्य कहता है आर्थिक विकास में योगदान यानी कंट्रीब्यूशन टू इकोनॉमिक ग्रोथ। जैसे कि मैंने कहा कि मार्केट में पैसा होना बहुत ज़रूरी है। जब ये निवेशक रहेंगे, ये प्रतिभूतियों में निवेश करेंगे, वो लोग रहेंगे, दोनों तरह के लोगों का होना ज़रूरी है कि क्रय भी हो और विक्रय भी हो, जिससे कि मार्केट में प्रतिभूतियों का विक्रय क्रय भी किया जा सके और उन्हें समय पड़ने पर विक्रय भी किया जा सके, जिससे तरलता बनी रहेगी। और इस तरलता के कारण या इस लेन देन के कारण क्या होगा कि मार्केट में पैसा बना रहेगा या जो रुपए का मूल्य बना रहेगा और जिससे कि क्या होगा, हमारा जो आर्थिक विकास होगा, या हम इसे इकोनॉमिक ग्रोथ भी कह सकते हैं, जो कि देश का होगा। और अगर देश का इकोनॉमिक ग्रोथ होगा तो इट इज़ पॉसिबल, और ये है ही कि अगर देश बढ़ेगा तो हम भी साथ-साथ आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट फंक्शन की ओर। अगला फंक्शन कहता है कि समता संस्कृति का फैलाव, यानी स्प्रेडिंग ऑफ इक्विटी कल्ट्स। अब कैसा होगा, इसमें क्या होता है, स्टॉक एक्सचेंज में जितने भी सिक्योरिटीज़ हैं अलग-अलग कंपनियों की, उनकी लिस्ट होती है, उनमें उन सिक्योरिटीज़, उन कंपनी के प्रॉपर जितनी भी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए वो सारी इंफॉर्मेशन उसमें दी होती है, जिससे कि निवेशक जो हैं किसी भी तरह से क्या ना हो, मिसगाइड ना हो और कहीं से भी उन्हें ठगा जैसा महसूस ना हो। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि समता संस्कृति का फैलाव है, चाहे वो क्रय करते समय चाहे विक्रय करते समय प्रतिभूतियों का उन्हें प्रॉपर इंफॉर्मेशन मिलती है जो कि मार्केट के अनुसार होती है, करंट मार्केट के अनुसार। जिस समय उस समय उस मार्केट की स्थिति जिस तरह की होगी वह स्थिति वो सामने रखते हैं। अगले फंक्शन की ओर चलते हैं। अगला फंक्शन कहता है सट्टे की सुविधा उपलब्ध कराना, प्रोवाइडिंग स्कोप टू स्पेकुलेशन। अब कैसे प्रोवाइड करेगा? अब जो बाजार मूल्य पर प्रतिभूतियां हैं उनसे ज़्यादा से ज़्यादा लाभ कमाने के इच्छा में क्या कहता है, उससे बढ़ते हुए दामों में उसका क्रय या विक्रय किया जाता है। लेकिन ये जो ट्रांजैक्शंस होते हैं, जो नियम बनाए गए हैं इन ट्रांजैक्शंस को करने के लिए, उन नियमों के अनुसार ही ये इस तरह के ट्रांजैक्शंस किए जाते हैं और इस तरह के ट्रांजैक्शंस को हम सट्टा लगाना कहते हैं। ठीक है, अगले फंक्शन की ओर कह जाते हैं और अगला फंक्शन कहता है कि आर्थिक पैमाना, इकोनॉमिक बैरोमीटर। अब इकोनॉमिक बैरोमीटर क्या है कि आर्थिक पैमाना ये है कि निवेशक जो निवेश करेगा और, अ, किस पे निवेश करेगा, सिक्योरिटीज़ पे, ठीक है, और जो अपने सिक्योरिटीज़ को वापस करके या विक्रय करके वापस धन कमाना चाहते हैं उनके लिए क्या होगा, जो बैरोमीटर्स होते हैं, मतलब जैसे कि मार्केट में जो रेट चल रहा है, जो मूल्य चल रहा है उन सिक्योरिटीज़ का, उन मूल्य के हिसाब से ही क्या होगा, उन सिक्योरिटीज़ की लेन देन होगी। तो वहाँ पर क्या होता है, शेयर बाज़ार एक आर्थिक पैमाने की तरह कार्य करता है जो कि हमारे पूरे देश के इकोनॉमी के ग्रोथ को दर्शाता है। क्योंकि अगर, ठीक है, अगर तेजी की स्थिति में है शेयर तो तेजी काल में रहेगा, और अगर मंदी की स्थिति में है शेयर मार्केट तो उस स्थिति में क्या होगा, देश की इकोनॉमी की स्थिति मंदी काल में नज़र आएगी। तो इस तरीके से इसका ये लास्ट फंक्शन यह होता है कि एक आर्थिक पैमाने के तौर पे भी कार्य करता है। तो बच्चों इस तरीके से हमने फंक्शन ऑफ स्टॉक एक्सचेंज को जाना।
फंक्शंस ऑफ स्टॉक एक्सचेंज यानी शेयर बाजार के जो कार्य हैं उनको जानने के बाद आइए हम एक नया टॉपिक देखते हैं कि भारत का जो राष्ट्रीय सेवा बाजार है, मतलब national stock exchange of India, इसके बारे में थोड़ी जानकारी लेते हैं कि ये कैसे शुरू हुआ, इसका उद्गम कैसे हुआ, फिर इसमें कौन-कौन सी क्रियाएं हुई, कैसे चीज़ें ऐड ऑन हुई। आइए इसकी शुरुआत करते हैं हम। जो हमारा नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है वो 1992 में निर्मित हुआ तथा अप्रैल 1993 में इसे मान्यता मिली। उसके बाद 1994 में कार्य व्यापार किया जिसमें थोक ऋण बाजार सेगमेंट का व्यापार किया गया था। नवंबर 1994 में इन्होंने क्या किया कि इक्विटी में व्यापार के लिए एक मंच प्रदान किया और जून 2000 में क्या किया गया कि व्युत्पादित जो प्रपत्र होते हैं, विभिन्न व्युत्पादित जो प्रपत्र होते हैं उनके लिए भावी और वैकल्पिक सेगमेंट तैयार किए गए जिससे कि वहाँ पर भी उन पर भी क्या हो सके, ट्रांजैक्शंस हो सके या ट्रेडिंग की जा सके। अब जैसे कि आप जान रहे हैं national stock exchange of India, इसे हम इंग्लिश में एनएसई भी कहते हैं। जो एनएसई है ये एक राष्ट्रव्यापी पूर्णतः स्वचालित स्क्रीन आधारित व्यापार प्रणाली की स्थापना हुई थी इसमें। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं अपने कि एनएसई की स्क्रीन पर इस तरीके से स्टॉक्स या शेयर्स का उतार चढ़ाव दिखाया जाता है, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो इसीलिए एनएसई जो है एक राष्ट्रव्यापी आधारित व्यापार प्रणाली है जिसकी स्थापना की गई थी। अब अगर हम इनके उद्देश्य को देखें तो इनके मुख्य उद्देश्य क्या हो सकते हैं। उनका मुख्य उद्देश्य कुछ इस प्रकार है। जो एनएसई का पहला उद्देश्य था कि सभी प्रकार की प्रतिभू जो भूतियाँ होती हैं या सिक्योरिटीज़ होती हैं उसको राष्ट्रव्यापी व्यापार के लिए क्या किया जाए, सुविधा स्थापित की जाए। मतलब राष्ट्रव्यापी पूरे राष्ट्र में जितने भी निवेशक हैं या जो ट्रेडर्स हैं वो ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो वो हर सिक्योरिटीज़ पर ट्रेडिंग कर सके। जैसे कि आप देख सकते हैं कि अगर कोई रायपुर में बैठा हुआ व्यक्ति है, अगर रिलायंस, मान लीजिए रिलायंस के शेयर्स पे पैसा लगाना चाहता है या उनको ख़रीदना चाहता है तो वो यहाँ बैठे-बैठे भी कर सकता है। और, और भी ऐसे कई ऐसे शेयर्स हैं जो कि वो यहाँ बैठे-बैठे एक कंप्यूटर स्क्रीन के सामने बैठे-बैठे क्या कर सकते हैं, उनका उन सिक्योरिटीज़ को ख़रीद या बेच सकता है या उन शेयर्स को ख़रीद या बेच सकता है। तो दूसरा इसका उद्देश्य क्या अब होगा, उसके अनुसार कि एक ये औचित्यपूर्ण संचार नेटवर्क के द्वारा पूरे देश भर में निवेशकों की को समान जो सूचना होती है वो पहुंचाता है। ठीक है। तीसरा जो, जो ये था कि इलेक्ट्रॉनिक व्यापार प्रणाली का उपयोग करते हुए एक निष्पक्ष सक्षमतापूर्ण तथा पारदर्शी प्रतिभूति बाजार उपलब्ध कराता है।
चौथा था कि लघु भुगतान चक्र तथा बुक प्रविष्टि निपटाने के योग्य बनाता है, मतलब सारे जो काम होते हैं वो मैनुअल ना होकर के कंप्यूटराइज्ड होते हैं, ठीक है। और पांचवा जो था कि अंतर्राष्ट्रीय ऊंचाइयों एवं मानकों को प्राप्त करने की एक कोशिश कर रहा था। तो इस तरीके से जो इसके उद्देश्य हैं वो एनएसई के उद्देश्य हमने जाने। अब जो एनएसई का बाजार खंड की अगर हम चर्चा करें तो इसे दो भागों में डिवाइड किया गया है। आइए अब इनको हम थोड़ा डिटेल में समझते हैं कि ये दोनों बाजार खंड कौन-कौन से हैं। बच्चों, हम जो है एनएसई के बाजार खंड में देखेंगे दो खंड। जो पहला खंड है वो कुछ इस प्रकार है जिसे कहते हैं थोक विक्रय ऋण बाजार खंड। ये जो खंड होता है ये व्यापक दायरे की स्थिर जो आय प्रतिभूतियों के लिए होता है, ये एक व्यापार मंच प्रदान करता है, ठीक है। और जिसके अंतर्गत जो सेंट्रल गवर्नमेंट की जो सिक्योरिटीज़ होती हैं, साथ-साथ जो राजकोषीय बिल होते हैं और बॉन्ड्स, जो डिफरेंट बॉन्ड्स होते हैं, जैसे हमने एक पढ़ा था ज़ीरो कूपन बॉन्ड, इस तरह के बॉन्ड्स के साथ-साथ जो म्यूचुअल फंड होते हैं, इस तरह की चीज़ें इसके अंतर्गत ली जाती हैं और इन चीज़ों का व्यापार किया जाता है। दूसरा हम देखेंगे बाजार खंड, वो है पूंजी बाजार खंड। इसमें जो होते हैं इक्विटी, शेयर, ऋण पत्र जिसे हम डिबेंचर भी कहते हैं, फिर एक्सचेंज ऑफ बिजनेस फंड, इसके अलावा के साथ साथ जो फुटकर सरकारी प्रतिभूतियां ये सिक्योरिटीज़ होती हैं उनके लिए भी सक्षम तथा पारदर्शी मंच उपलब्ध कराता है ये खंड। तो इस तरीके से हमने एनएसई के जो बाजार खंड हैं वो जो कौन-कौन से दो बाजार खंड हैं और वो किन-किन पर आ, हमें आ, जो मंच पारदर्शी मंच उपलब्ध कराता है जिससे कि ट्रेडिंग हो सके, हमने वो जाना, ठीक है। अब हम जानेंगे कि जो शेयर बाज़ार है उसमें ट्रेडिंग का जो प्रोसीजर है या हम कह सकते हैं जो ट्रेडिंग की कार्यविधि है वो क्या है। बच्चों, आप ये जो स्क्रीन पर कुछ स्टेप्स देख रहे हैं, इन स्टेप्स के माध्यम से ही ट्रेडिंग की जाती है। आप, आप जो इन स्टेप्स को देख रहे हैं, हालांकि ये बहुत लंबे दिख रहे हैं, लेकिन ये जो प्रोसीजर है वो इतना स्लो नहीं है जितने स्टेप्स में ये दिख रहा है। हालांकि ये पूरे स्टेप्स फॉलो होते हैं, लेकिन क्योंकि ये पूरा काम इलेक्ट्रॉनिक बेसिस पे होता है, ऑनलाइन बेसिस पे होता है, तो ये काम क्विक हो जाता है, चुटकियों में हो जाता है, इनमें ज़्यादा समय नहीं लगता है। आइए हम इस प्रोसीजर को या प्रोसेस को डिटेल में समझते हैं, स्टेप बाय स्टेप समझते हैं कि हर एक स्टेप में क्या होता है। ये बहुत इंटरेस्टिंग है, देखिएगा। फर्स्ट जो पहला स्टेप है वो कहता है कि दलाल का चयन करना, यानी सिलेक्शन ऑफ ब्रोकर। अब जो दलाल है वो कौन होगा?
जो पहली बात, जो दलाल होगा वो सेबी द्वारा पंजीकृत होगा, ठीक है। अब ये दलाल किस तरह कौन हो सकता है, या कोई व्यक्ति हो सकता है या व्यक्तियों का समूह हो सकता है, कौन हो सकता है, ये सवाल उठता है। तो ये जो दलाल होगा कोई व्यक्ति भी हो सकता है या फिर कोई साझेदारी फर्म भी हो सकती है। तो इसका पहला स्टेप क्या था कि शेयर बाजार में ट्रेडिंग करने से पहले क्या करना है, सबसे पहले हमें क्या करना है, दलाल को चुनना है। तो पहला दलाल हम कैसे चुनेंगे, दलाल वही व्यक्ति होगा जो कि सेबी के द्वारा पंजीकृत होगा, मतलब उसका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए सेबी में, और या तो ये कोई इंडिविजुअल हो सकता है, व्यक्ति हो सकता है, या फिर क्या हो सकता है, कोई पंजीकृत या साझेदारी फर्म हो सकती है। आइए अब हम इसके दूसरे स्टेप की ओर चलते हैं कि इस प्रोसीजर में दूसरा स्टेप कौन सा है। जो दूसरा स्टेप है वो कहता है जो डिपॉजिटरी के पास डीमैट अकाउंट खुलवाना। अब जैसे आपने देखा होगा कि आप बैंक में अकाउंट खुलवाते हैं तो उसके लिए क्या करते हैं, आप एक फॉर्म फिल करते हैं। फॉर्म फिल करने के साथ साथ उसमें हज़ार रुपये कैश भी जमा करते हैं। तो यहाँ पे क्या ये मैनुअल वर्क हुआ। लेकिन जब आप स्टॉक एक्सचेंज में इस प्रोसीजर में अपना डीमैट अकाउंट खुलवाते हैं तो ये अकाउंट ऑनलाइन ओपन होता है, इसमें कोई पेपर वर्क नहीं होता, ये मतलब पेपरलेस होता है ये पूरा पूरा। और इसमें जो डिपॉजिटरी जो सेवा देगी उसमें जो पक्षकार होगा, डिपॉजिटरी सेवा या डिपॉजिटरी सर्विस का जो पक्षकार होगा वो उसमें क्या होगा, ये कौन करेगा ये कार्य, डीमैट अकाउंट खुलवाने का। डीमैट अकाउंट खुलवाने का जो कार्य होगा ये डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट के द्वारा ही किया जाएगा और ये सिक्योरिटीज़ का लेन देन इलेक्ट्रॉनिक बेसिस पे होगा। अब जो डिपॉजिटरी है वो दो डिपॉजिटरी संस्थान है हमारे देश में। जो दो डिपॉजिटरी संस्थान है वो कुछ इस प्रकार हैं। पहली है नेशनल सिक्योरिटी डिपॉजिटरी लिमिटेड और दूसरी है सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विस लिमिटेड। अब इस डिपॉजिटरी पर जो पार्टिसिपेंट है उसका क्या काम होता है, जो कि एक डीमैट अकाउंट खुलवाता है। उसका पहला काम यही होता है कि डीमैट अकाउंट खुलवाना किसका, निवेशक यानी इन्वेस्टर का। दूसरा काम क्या होगा, दूसरा काम यही होगा कि जो निवेशक है उन उनके अंश खातों का लेखा जोखा तैयार करना, ठीक है, कि उनका हिसाब किताब रखना कि उन्होंने कितने शेयर्स या सिक्योरिटीज़ खरीदी हैं, किस मूल्य पर खरीदी हैं, अगर ये बेचना चाह रहे हैं तो अगर कोई बेची भी है तो किस मूल्य पे बेची हैं, इन्हें प्रॉफिट हो रहा है किसी सिक्योरिटी के माध्यम से या लॉस हो रहा है, ये सारी जानकारी, ये सारा हिसाब किताब रखना किसका काम होगा, इस डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट का काम होगा, ठीक है। और इसका लास्ट काम ये होगा कि ये क्या करेंगे, अपने जो निवेशक होंगे, जैसे कि आप देखते होंगे कि आप बैंक स्टेटमेंट मंगवाते हो कि उसमें पूरा डिटेल्स दिया रहता है कि कब कहाँ से कौन सा पैसा मिला, ट्रांजैक्शंस कैसे हुए, कुल मिला करके कहाँ से पैसा आया, आपने कितना पैसा कब किसी अकाउंट में ट्रांसफ़र किया या आपने निकाला। तो ये जो ट्रांजैक्शंस होते हैं आप स्टेटमेंट के माध्यम से अच्छा लंबा कई दिनों का देख सकते हैं। तो ये जो स्टेटमेंट होता है, ये स्टेटमेंट किसको देना, निवेशक को देना, जिससे कि उसको उसके डीमैट अकाउंट में जो ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं उसके बारे में डिटेल नॉलेज मिले, ठीक है। तो ये दूसरा कार्य था इस प्रोसीजर का। अब तीसरे हम आगे बढ़ते हैं, उसका तीसरा जो बिंदु है या प्रोसीजर का जो तीसरा स्टेप है वो है आदेश देना, यानी ऑर्डर प्लेस करना। अब जो निवेशक होगा किसको ऑर्डर प्लेस करेगा? पहले हमने क्या किया था, पहले हमने क्या किया था कि दलाल चुना था। तो ये जो ऑर्डर प्लेस होगा किसको होगा, उस दलाल को होगा। और वो दलाल क्या करेगा, जिस कंपनी के शेयर्स या सिक्योरिटीज़ खरीदनी है या किसी शेयर्स या सिक्योरिटीज़ किसी कंपनी को बेचनी है, तो वह आदेश दिए अनुसार वह आदेश हम किसको देंगे, वह आदेश हम देंगे दलाल को। और अब जो चौथा बिंदु आता है वो होता है आदेश को पूरा करना, यानी एग्जीक्यूटिंग द ऑर्डर. जब आ, हमने दलाल को आदेश दे दिया कि भाई हमें ये सिक्योरिटीज़ खरीदने हैं या हमें ये सिक्योरिटीज़ हमें इसे बेचनी है, ठीक है, तो उस आदेश को क्या करेगा, वो दलाल पूरा करेगा। उस आदेश को पूरा करते ही वो एक कॉन्ट्रैक्ट नोट बनाएगा जिसके अंतर्गत क्या जानकारियाँ होंगी, उसके अंतर्गत वो सारी जानकारियाँ होंगी जो जिन सिक्योरिटीज़ पे उन्होंने ट्रांजैक्शंस किए हैं। मान लीजिए किसी सिक्योरिटीज़, जिस सिक्योरिटी पे ट्रांजैक्शन किए हैं वो सिक्योरिटीज़ का नाम लिखा जाएगा, ठीक है, कौन सी कंपनी की सिक्योरिटीज़ थी, वो कितनी क्वांटिटी में थी, मतलब वो कितने नंबर्स में थी, वह किस मूल्य पर खरीदी गई थी और किस मूल्य पर बेची गई हैं, वो सारी। और साथ-साथ उस सिक्योरिटीज़ के क्रय विक्रय और उसकी डिटेल देने के साथ साथ वह क्या करेगा, उसमें अपनी दलाली भी एड ऑन या ब्रोकरेज को भी उसमें एड ऑन करेगा। तो यहाँ पे आदेश पूरा करना वाला स्टेप कंप्लीट होता है। इसके बाद आता है निपटारा करना यानी सेटलमेंट करना। अब निपटारा करने का मतलब क्या होगा, जो भी क्रय विक्रय करना है, ठीक है, तो मान लीजिए कोई विक्रेता है, वो अपने जो सिक्योरिटीज़ है वो क्रेता को बेच रहा है, तो जो विक्रेता के डीमैट अकाउंट से वो सिक्योरिटीज़ किसमें शिफ्ट हो जाएगी या ट्रांसफ़र हो जाएगी, क्रेता के डीमैट अकाउंट में। तो ये जो होता है कहलाता है निपटारा करना या सेटलमेंट करना। अब बच्चों ये जो सेटलमेंट होते हैं वो भी दो तरीके के होते हैं, जैसे कि आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं।
पहला होता है मौके पर निपटाना, यानी इसे हम इंग्लिश में कह सकते हैं रोलिंग सेटलमेंट भी कह सकते हैं कि मंडे को माने सोमवार को अगर हमने आ, आ, किसी व्यापार आ, कोई व्यापार किया, वेडनेसडे तक उसका पूरा आ, मतलब सुपुर्दगी हो जाएगी। कहने का मतलब आ, पैसे भी दे दिए जाएंगे उस सिक्योरिटीज़ के और क्या हो जाएगा, वो सिक्योरिटीज़ भी मिल जाएगी। जैसे कि हम इसे टी प्लस टू इस रेशो, ये जो फॉर्मूला है इसे समझ सकते हैं। और इसको हम डिटेल में अगर समझें तो टी क्या है, व्यवहार का दिन है। टी प्लस वन क्या है, सौदा पक्का किया गया, ये तय किया जाएगा, ये, ये सूचना दी जाएगी। और टी प्लस टू यानी सुपुर्दगी का भुग, और भुगतान, वो सिक्योरिटीज़ भी उनके, उनको पहुंच जाएगी और जो क्रेता है वो भी उन सिक्योरिटीज़ के लिए भुगतान करके विक्रेता के डीमैट अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देगा। तो ये टी प्लस टू के उसमें चलता है। टी प्लस टू मतलब दो दिन के अंदर, ठीक है, दो दिन में ये व्यवहार पूरा हो जाएगा। जो दूसरा जो सेटलमेंट है, ये तो पहला वाला था मौके पर निपटाना, मतलब दो दिन में ये व्यवहार निपट गई, ये, ये ट्रेडिंग हो गई। दूसरा जो होता है वो अग्रिम निपटाना कहते हैं, इसे फॉरवर्ड सेटलमेंट भी कह सकते हैं। इसे क्या होता है टी प्लस फाइव या टी प्लस सेवन। जैसे टी प्लस टू में क्या था, मंडे को हुआ, ठीक है, मंडे को व्यवहार सेटल हुआ तो वेडनेसडे को होगा, लेकिन इसे टी प्लस फाइव मतलब पाँच दिन में करना है या सात दिन में करना है, इस तरह के आ, हम बिंदुओं से समझ सकते हैं और इस इतने दिन का इंटरवल इसमें लगता है। तो इस तरीके से हमने ये पूरे प्रोसीजर को समझा कि ये जो प्रोसीजर है किस तरीके से काम करता है। जितना लंबा ये दिख रहा है ये उतना लंबा होता नहीं, क्योंकि ये सारा काम ऑनलाइन होता है, इलेक्ट्रॉनिक बेसिस पे होता है, तो ये काम बहुत ही जल्दी हो जाता है। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और अक्सर आपके एग्जाम्स में पूछा जाता है, तो बच्चों इस कॉन्सेप्ट को अच्छे से और इस प्रोसीजर को अच्छे से समझिएगा और इसे अपने आंसर शीट में अच्छी तरह से लिख के आइएगा। आइए हम अब एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करते हैं, जो कि न कि केवल आपके सिलेबस के लिए इम्पॉर्टेंट है बल्कि आपके सामान्य ज्ञान के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है। ये जो टॉपिक है इस स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस टॉपिक में हम डिस्कस करेंगे सेबी के बारे में या उस संस्था के बारे में जो इस पूरे ट्रांजैक्शन या ट्रेडिंग पर अपना कंट्रोल रखती है, जैसे कि मैंने आपको शुरू में ही बताया था। इसे कहते हैं भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड, जिसका फुल फॉर्म होगा सेबी का वो कुछ इस प्रकार होगा, Securities and Exchange Board of India यानी सेबी। जैसे कि बच्चों मैंने आपको पहले ही बताया था, जो भी ट्रेडिंग होगी या जो भी ट्रांजैक्शंस होंगे वो सेबी के द्वारा जो भी नियम बनाए जाएंगे उसके अंतर्गत ही किए जाएंगे।
सेबी इन पूरे ट्रांजैक्शंस पर, पूरे ट्रेडिंग पर अपना कंट्रोल रखती है ताकि वह क्या कर सके, अपने निवेशकों को होने वाली हानियों से बचा सके, उनका इंटरेस्ट इस तरह की ट्रेडिंग में बनाए रख सके और क्या करे कि इंडियन इकोनॉमी को, क्योंकि ये एक इंडियन बोर्ड है, Indian security of exchange board है, तो ये क्या करती है कि अपने इकोनॉमी को बनाए रखने में, देश की अर्थव्यवस्था को बनाए रखने में इसका महत्वपूर्ण योगदान है। आइए अब हम इसकी स्थापना के बारे में चर्चा करते हैं कुछ बिंदुओं पर, जो कि इस प्रकार है। जो कि देश की अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ बनाने और निवेशकों के हितों की रक्षा करने के लिए जो शेयर बाजार की क्रियाओं को नियंत्रित करने के लिए और पूंजी निर्गमन अधिनियम सन 1947 को लागू किया गया था। ठीक है, अब ये जो उस समय 1947 में लागू हुआ था, क्योंकि इसका जो कंट्रोल था ये प्रॉपर नहीं हो पा रहा था, ये प्रॉपर उन चीज़ों को कंट्रोल नहीं कर पा रहा था जो इसने डिसाइड की थी, जैसे कि निवेशकों के हितों की रक्षा करना या देश की अर्थव्यवस्था सुदृढ़ बनाना, जो इनके ऑब्जेक्टिव इन्होंने डिसाइड किए थे वो प्रॉपर फुलफिल नहीं हो रहे थे। तो इस स्थिति में जो 1947 में जो अधिनियम लागू हुआ, पूंजी निर्गमन अधिनियम, वो असफल हो गया। अब इस पूंजी निर्गमन अधिनियम के असफल होने के बाद क्या हुआ, 1988 में क्या हुआ, भारत सरकार द्वारा वित्त मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण करने के अंतर्गत सेबी की स्थापना की गई। ठीक है, और उसके बाद 1992 में क्या हुआ, इसका भारतीय संसद द्वारा प्रस्ताव पारित किया गया और भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड अधिनियम सन 1992 में के अंतर्गत एक जो है संविधानिक निकाय के रूप में, यानी एक अपना एक उन्होंने इंडिविजुअल बना दिया कि ये एक निकाय है और ये अपना एक अलग से इनका पुनर्गठन किया गया, अलग से ये ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया जिसका पृथक वैधानिक अस्तित्व एवं क्या है, सार्वमुद्रा होती है। ठीक है, अब जैसे कि आप जानते हैं, जैसे कि आपने जाना और देखा कि सेबी कैसे बनी, सेबी का निर्माण किस तरीके से हुआ और सेबी को स्टार्ट ही मैंने किया था कि सेबी किस लिए बनाई गई। अब उन्हीं बिंदुओं पर चर्चा करते हुए आइए हम सेबी के उद्देश्यों को देख लेते हैं कि सेबी के मुख्य उद्देश्य क्या हैं। सेबी का पहला मुख्य उद्देश्य है कि शेयर बाजार का नियमन करना, यानी regulation to the stock exchange. जो निवेशक हैं उनके, उनको क्या करना, हमेशा सेफ साइड में रखना, शेयर के क्रय विक्रय को कंट्रोल करना कि किसी भी तरह से निवेशक को या क्रेता या विक्रेता को हानि न हो। तो ये इसका सेबी का पहला उद्देश्य है। और दूसरा उद्देश्य है इसका निवेशकों की सुरक्षा करना। जैसे कि मैंने बताया कि अपने निवेशकों को किसी भी तरीके से फ्रॉड से बचाना, किसी भी तरीके के फ्रॉड से बचाना, उनको ज़्यादा मूल्य में कोई सिक्योरिटी ना खरीदनी पड़े या कम मूल्य में कोई सिक्योरिटी ना बेचनी पड़े, इन सारी चीज़ों पर गौर करना किसका काम है, सेबी का काम है, या उनका कंट्रोल करना, उन अपने निवेशकों को बचाना इन चीज़ों से, ये किसका काम है, ये सेबी का काम है। तीसरा जो उद्देश्य है वो है आंतरिक ट्रेडिंग को रोकना। आंतरिक ट्रेडिंग को रोकना मतलब इंटरनल बेसिस पे किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के या किसी भी फर्म के जिनकी सिक्योरिटी सेल होने वाली है उनके इंटरनल बातों को लीक करना और जो अन, जो छुपाने वाली चीज़ें होती हैं जो कि सभी लोगों के बीच में डिस्क्लोज नहीं की जा सकती या बताई नहीं जा सकती, उस तरीके की चीज़ों को रोकना ताकि ट्रेडिंग क्या हो सके, अंडर कंट्रोल हो सके और फेयर हो सके, मतलब वास्तविक हो सके, जिससे कि क्या हो, सभी निवेशक जो क्रय कर रहे हैं और विक्रय कर रहे हैं सिक्योरिटीज़ को, उनको बराबर मौका मिले और वह अपने विवेक का इस्तेमाल करते हुए क्या करें, ये ट्रेडिंग कर सकें। ठीक है, अंतिम जो इनका उद्देश्य था वो दलालों पर नियंत्रण करना, कि जो ब्रोकर्स थे उन पर कंट्रोल करना, क्योंकि ये जो ब्रोकर हैं ब्रोकरेज भी कभी-कभी ज़्यादा लेते हैं। और दूसरा समटाइम्स जैसे कि आप जानते हैं कि जहाँ से इनको ब्रोकरेज ज़्यादा मिलता है वो उनके हो लेते हैं। तो इन सारे फ्रॉडलेंट्स को रोकने के लिए, इनको कंट्रोल में रखने के लिए सेबी का निर्माण हुआ और यही सेबी का उद्देश्य था कि इस तरीके के फ्रॉड से अपने निवेशकों को बचाने के लिए उन्होंने ये अपने उद्देश्य बनाए और इन्हीं उद्देश्यों पर वह काम कर रहे हैं। बच्चों, उद्देश्यों को जानने के बाद आइए हम इनके कुछ फंक्शंस को देखते हैं या कार्यों को देखते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, सेबी के तीन कार्य हैं: संरक्षणात्मक कार्य, संचालन संबंधी कार्य और गौण बाजार। इन तीनों कार्य के बारे में हम डिटेल में एक एक करके समझते हैं। आइए हम देखते हैं कि ये कार्य क्या-क्या हैं।